दोस्तो अपने social media पे कुछ इस तरह के profile peak अगर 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 लगाना चाहते हैं तो आपको सबसे पहले इस website पे आना पड़ेगा जिसका नाम है PFE Maker जिसका link मैंने आपको description में दिया हुआ है तो कुछ आप भी इस तरह की photo अगर लगाना चाहते हैं अपने Facebook, WhatsApp, Instagram और Twitter पे तो इसे कैसे create करते हैं चलिए मैं आपको इस वीडियो में बता देता हूँ सबसे पहले आपको इस page पे आ रहा है और इस plus वाले sign पे click करना है क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके पास जो भी photo है आप वहाँ से select कर लेंगे और select करने के बाद जस्त उसे open करेंगे open करने के generating profile pics हो रही है उसके बाद जितने भी ये profile होगी वो generate होकर आ जाएगी आपके सामने दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं कि एक ही photo कितनी सारी अलग अलग तरह की profile में आपको background देखने को मिल जाएगा यही से आप चाहें तो इसे download कर सकते हैं view पे click करके आप इसका अलग अलग तरह का view भी देख सकते हैं यहाँ पे बहुत तरह की profile है जिस पे आप अलग अलग background को देख सकते हैं अगर आप चाहते हैं background change करना या photo को zoom in out करना तो आप यहाँ पे option दिया हुए adjust photo को तो यहाँ से आप चाहें तो replace photo कर सकते हैं और photo को rotate वगर करना चाहें तो photo को rotate भी कर सकते हैं और यही से आप चाहें तो इसे zoom in और zoom out भी कर सकते हैं तो अगर आप इसे zoom in और zoom out करके save कर देंगे तो बागे की सभी profile एक जैसे हो जाएगी second option पर click करके आप चाहें तो यहाँ पर background को change कर सकते हैं जो की बहुत ही देखने में आपको attractive लगेगा इसके बाद abstract को भी आप यहाँ से change कर सकते हैं gradient को change कर सकते हैं इसके बाद यहाँ पर reset next में हम देखेंगे यहाँ दूस्तो और भी option दिया है जैसे shadow, shadow अलग अलग दिया है तो आप अपने photo में shadow लगाना चाहते हैं आप इतनी profile pic में shadow देना चाहते हैं वो भी आप यहाँ पर दे सकते हैं इसके बाद दूस्तो यहाँ पर दिया है कि अगर आप चाहते हैं फिर से start करना तो आप okay पर click करके start कर सकते हैं और इसी तरह की टिप्स और ट्रिक्स के लिए फॉलो कर लेना और सब्सक्राइब कर लेना चैनल गो